What's fresh everyone, welcome back to the channel. और आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं कि किस तरह से आप अपने मोबाइल पे ही BandLab App के थ्रू अपने वोकल्स को प्रोफेशनली एडिट कर सकते हैं और अपने सॉन्ग को प्रोफेशनली मास्टर कर सकते हैं, वो भी सिर्फ 10 मिनट के अंदर। It's a boy Sultan, you are watching no hip hop. So let's start rolling with this one. तो गाइस, सबसे पहले आपको BandLab App में अपने जो वोकल्स है उनको इंपोर्ट करना है, और अगर आप चाहें तो आप अपने वोकल्स डायरेक्ट BandLab App में रिकॉर्ड भी कर सकते हैं।
सुबह के तीन बजे देखो।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टिप है कि अगर आप मेंबरशिप यूज़ कर रहे हैं BandLab की, तो यहाँ पर आपको एक टूल मिलता है क्लीन वोकल का, जो कि एआई टेक्निक्स को यूज़ करते हुए आपकी वोकल को क्लीन करता है और साथ ही साथ जो बैकग्राउंड नॉइज़ है, जो एम्बियंस नॉइज़ है, उसे कम्प्लीटली रिमूव करता है।
उस ड्रीम में कहाँ से आया आज, किधर उस सीन में, किताबें बस्ते में ज़्यादा रोटी कम टिफिन में, कांटे के साल फटे जूते और एक जीन में।
नेक्स्ट, अब हमें अपने वोकल्स को एडिट करना है। सबसे पहले हम लगाएंगे अपने वोकल्स के ऊपर एक इक्वलाइजर्स प्रीसेट्स के, जो मैं आपको यहाँ पर डिटेल्स दे रहा हूँ फ्रीक्वेंसीज की, वो आप एग्जैक्टली कॉपी कर सकते हैं, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं।
इनको बनना सुपरस्टार मेरे नाम के साथ जुड़ेगा ग्रेटेस्ट।
और इक्वलाइज़र का यहाँ पर जो काम होता है वो ये होता है कि हमारी जो बैकग्राउंड नॉइज़ है, एम्बियंस नॉइज़ है, अनवांटेड फ्रिक्वेंसीज है, बहुत सारी चीज़ें जो हम चाहते हैं कि हम उनको कम्प्लीटली रिमूव कर सकें, तो हम यहाँ पर वो रिमूव करेंगे। कुछ फ्रिक्वेंसीज ऐसी होती है जिनको आप बूस्ट करना चाहते हो सो that कि आपके जो वोकल्स है वो सुनने में अच्छी लगे, तो ये चीज़ हम करेंगे। नेक्स्ट, अब हमें अपने वोकल्स पर लगाना है कंप्रेशन। कंप्रेशन हम इसलिए लगाते हैं कि जितनी भी वोकल की हमारी फ्रिक्वेंसीज है, जो वॉल्यूम लेवल है वो मेंटेन रहे, कुछ ज़्यादा डिफरेंस उसमें ना आए।
से हाथों में अब ब्रांड सारे प्रॉपर, बीट्स का ऑपरेशन करूं जैसे मैं हूँ डॉक्टर, चार्ट्स पे बैठा ऊपर जैसे मैं हूँ टॉपर, रैप।
और कंप्रेशन के बाद जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट स्टेप है वो है हमारा स्टूडियो रिवर्ब। स्टूडियो रिवर्ब लगाना हमारे लिए इसलिए ज़रूरी हो जाता है ताकि हम एक प्रोफेशनल फील जो होती है स्टूडियो की वो हमें यहाँ पर मिल सके। रिवर्ब हमेशा आपके सॉन्ग को ज़्यादा फुलफिल करता है, ज़्यादा भरा हुआ लगता है और काफ़ी हद तक आपको प्रोफेशनल फील देता है।
स्कूल बना हॉगवर्ट्स और मैं पॉटर, पंच पे पंच मारूं।
Next important tool is your delay. Delay का क्या काम है? और डिले यहाँ पर मेक श्योर करता है कि जो आपकी वोकल्स है वो पीछे से उसके साथ एक इको वाला फील देती रहे, सो that कि आपको एक कंप्लीट प्रोफेशनल स्टूडियो में जहाँ पर आपने रिकॉर्ड किया है उसकी आप एम्बियंस की जो आप वाइब चाहते हैं अपने वोकल्स के अंदर वो आपको कम्प्लीटली मिल सके। सुनते हैं कि अब गाना कैसा लग रहा है।
तू करके दिखा सर्वाइव, बार्स का स्टैंडर्ड किया ऊपर कूदो sky dive, lyrical master live that can be debated, इनको बनना सुपरस्टार मेरे नाम के साथ जुड़ेगा ग्रेटेस्ट। सुबह के तीन बजे देखो रोज ड्रीम में, कहाँ से आया आज, किधर उस सीन में, किताबें बस्ते में ज़्यादा रोटी कम टिफिन में, कांटे के साल फटे जूते।
सो यस, हमारे वोकल्स एडिट हो चुके हैं और अब हमें ऑटो की के थ्रू ये पता करना है कि जो हमारा गाना है वो किस स्केल पे है, किस की पे है, और ये हमें हेल्प करता है सही तरीके से यहाँ पर अपने वोकल्स को पिच करेक्ट करने में। जिस तरह से ऑटो ट्यून आप यूज़ करते हो तो BandLab के अंदर खुद का एक टूल है जो कि काफ़ी पावरफुल है और ऑटो पिचिंग टूल के थ्रू आप इजीली अपनी वोकल में जो आपके जो भी आप की से एक या दो स्केल ऊपर नीचे जा रहे हो वो उसको कम्प्लीटली फिक्स कर देता है और आपको सुनने में बहुत ज़्यादा मज़ा आता है। स्पेशली हिप हॉप सॉन्ग और रैप सॉन्ग जहाँ पर आप चाहते हो कि आपको थोड़ा ऑटो ट्यून वाला पंच मिले, वो वाइब मिले, तो वो आप एग्जैक्टली यहाँ पर लेकर आ सकते हैं।
कम टिफिन में काटे के साल फटे जूते और एक सीन में, रंगों से रंगे हाथ अगर हसल रियल आर्ट, दादा की बातें याद रोया ना मैं उनके बाद, खाली स्लेट खाली जेब मेरा खाली पेट।
अब हमारे वोकल्स कम्प्लीटली रेडी हो चुके हैं, आपको इसे मिक्स करना है अपने बीट्स के साथ। और फाइनली बात कर लेते हैं मास्टरिंग की। अगर आप मास्टरिंग करना चाहते हो अपने सॉन्ग की तो BandLab के अंदर आपको चार डिफरेंट प्रीसेट्स मिलते हैं जिनको आप इंटेंसिटी जिनकी आप कंट्रोल कर सकते हैं। और स्पेशली अगर आपके पास मेंबरशिप है BandLab की तो वहाँ पर आपको चार लेटेस्ट टूल और प्रीसेट्स मिलते हैं मास्टरिंग की, जो कि आपके सॉन्ग के हिसाब से जिसको आप कस्टमाइज़ कर सकते हो, उनकी इंटेंसिटी भी आप एग्जैक्टली मॉनिटर कर सकते हो। और अब हमारा सॉन्ग कुछ इस तरह से सुनाई देगा।
सुबह के तीन बजे देखो रोज ड्रीम में, कहाँ से आया आज किधर उस सीन में, किताबें बस्ते में ज़्यादा रोटी कम टिफिन में, कांटे के साल फटे जूते और एक सीन में, रंगों से रंगे हाथ अगर हसल रियल आर्ट, दादा की बातें याद रोया ना मैं उनके बाद, खाली स्लेट खाली जेब मेरा खाली पेट, उम्र सतारह में काटा पहला बर्थडे केक, रोलेक्स से हाथों में ब्रांड सारे प्रॉपर, बीट्स का ऑपरेशन करूँ जैसे मैं हूँ डॉक्टर, चार्ट्स पे बैठा ऊपर जैसे मैं हूँ टॉपर, रैप का स्कूल बना हॉवर्ड्स और मैं पॉटर, पंच पे पंच मारूँ तू।
सो यस गाइस, फाइनली आपको अपने सॉन्ग को करना है एक्सपोर्ट और अब आपका सॉन्ग रेडी है to get released. I am sure कि आपको इस वीडियो से काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिली होगी, आपने स्क्रीनशॉट्स ले लिए होंगे सो दैट कि आप उन सेटिंग्स को, उन फ्रीक्वेंसीज को कम्प्लीटली कॉपी कर सके। आप इनको कम्प्लीटली अपने हिसाब से कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं सो दैट कि जो आपकी वोकल की रिक्वायरमेंट है, जो आपके सॉन्ग की रिक्वायरमेंट है, उसके हिसाब से आपके पास एक फिनिश प्रोडक्ट जो बन के आ रहा है वो काफ़ी अच्छा साउंड करे। तो yes, in case if you have any doubt please ask me in the comment section, I will make sure to reply to those comments. और एक इंडिपेंडेंट आर्टिस्ट फ्रेंड के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करो ताकि वो भी अपने सॉन्ग को प्रॉपरली मास्टर कर सके, अपने वोकल्स को प्रॉपरली एडिट कर सके। I will see in the next one. Peace.